हेलो विवर्स आज की वीडियो में हम गोल गला कटिंग करने के लिए हमने एक बुकरम का पीस लिया है जिस बुकरम की चोड़ाई 8 इंच है हमारे पास और बुकरम की जो लंबाई है वो 9 इंच का एक पीस लिया है और इस तरह हमको इसको डबल फोल्ड कर लेना है जैसे कि आ भाव करने में उसका हाफ करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे पास डाई इंच से अटस्टा आया है इस तरीकिते से हमने डाई इंच से अच्टे पर एक निशान लगा लिया अब हमको क्या करना है उस निशान को हलका सा निच्छe तक ड्रो कर लेना है और ऊपर से आदा के लिए यह निशान जब हम गल्ले को कुड़ती में अटेज़ करेंगे तो उपर सिलाई में चला जाए गया अब हमको जितना भी गल्हां को डाइडर रखना है उसका निशान लगा ले खार हम को सात इंच जो हमारा गल्हा है वह बिलकुल रडी रखना है तो हमें सात इंच पर निशान लगा लिए और इसी तरिकये बींट दो हूरि काड़ा कर 7 इंच पर एक तरीका से एक पर बोक्स बना लिए जैसे किसे आप देख सकते हैं यह हमने एक हलकी सी लाइन ड्रो कर दिया जिससे हमारे गोल गले का जो शेप है वो बिल्कुल पर्फैक्ट लियाएगी और असान तरीके से आप इससे कटिंग करेंगे अब इस लाइन पर हमको आदा इंच पर एक निशान ड्रो करना जैसे कि आप देख सकते हैं हमने कौने से 10 इंच पर एक निशान लगाया और उस पर एक ड्रोइंग बनाई उस ड्रोइंग को हमने कटिंग कर लिया इस तरीके से जो हमने गोल गला कटिंग क्या है वह बहुत ही असान तरीका है गोल गला कटिंग करने का अब हमको क्या करना इस गले से एक एक इंच एक्स्टर एक न साथ साथ बैल आइकन को जरूर दबाएं जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुच जाएंगा और देख सकते हमने कितना सुन्दर और स्टाइलिस और अटक के गोल गला कटिंग किया है